Hello everybody, this is Dhigraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो lecture में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे election system in India. India में जो इलेक्शन सिस्टम है उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। अब आपके मन में सवाल, ठीक है, सवाली राम एक कैरेक्टर हुआ करता था जब हम छोटे थे, जब आता था कार्टून, ठीक है, तो उसके मन में बहुत सारे सवाल आते थे। अब आपके मन में भी एक सवाल आया होगा, ठीक है, तो आप सवाली राम हो और आपका सवाल क्या है कि इलेक्शन सिस्टम भी कोई पढ़ने की चीज है? क्यों? क्योंकि इलेक्शन में क्या है, अगर आप किसी से पूछोगे तो आप वो यही बताएगा आपको, इलेक्शन में क्या है, लोग जाते हैं, वोट देते हैं, वोट देने के बाद में जिसको सबसे ज्यादा वोट मिले वो जीत गया, उसकी पार्टी वाले रैली निकालेंगे, जो हारे हैं वो रोएंगे, ठीक है, इतना तो सिंपल होता है। अब इलेक्शन सिस्टम पढ़ने की जरूरत क्यों है, ठीक है, नीड। आगे सवाल वहीं पे घूम फिर के कि what is the need to study election system. Election system भी कोई पढ़ने की चीज है, जबरन सिलेबस बढ़ाते हैं, लेकिन नहीं, इतना आसान नहीं है, ठीक है। तो the question is not as simple as it appear to us, ठीक है, जितना सिंपल दिख रहा है उतना सिंपल क्वेश्चन होता नहीं है और ना है, ठीक है। इलेक्शन सिस्टम पढ़ने की मतलब एक इंटेंस नीड है, इसे समझना होगा कि क्यों इलेक्शन सिस्टम पूरा हमें पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए, ठीक है। अब देखो क्या होता है, हमारी कंट्री में हमने ऐसा देखा है, और देखा नहीं भी हो तो मैंने अभी पिछले वीडियो में ही बताया आपको कि कॉन्स्टिट्यूशन एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है when it comes to election, democracy and any other thing in our country, ठीक है। कैसे? कॉन्स्टिट्यूशन में हर चीज को स्पेसिफाई किया गया है, who is eligible to vote, ठीक है, कितना मतलब जो वोट देने के लिए एलिजिबल है तो क्या वो इलेक्शन कंटेस्ट करने के लिए भी एलिजिबल है या नहीं है, ठीक है, तरह तरह के सवाल। फिर उसके बाद में ये भी बता दिया कि कौन रेगुलेट करेगा, सारी चीजों को कॉन्स्टिट्यूशन ने स्पेसिफाई कर दिया है, ठीक। तो is it required to write all this in the constitution? तो ये जरूरी है क्या कि सभी चीजों को कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा जाए? तो जवाब हम आपको पहले ही दे चुके हैं, अभी भी देंगे, एक बार और दे देंगे। तो जी हाँ, कॉन्स्टिट्यूशन में लिखना जरूरी है। क्यों? क्योंकि अगर जब आप एक बार स्पेसिफाई कर देते हो ना, तो जैसे बोलते हैं हिसाब किताब पक्का हो गया है यहाँ पे, तो अब सारी चीजें उसके अकॉर्डिंगली चलेगी। और अगर आप लोगों पे छोड़ दोगे, ठीक है, कि अपने हिसाब से करवा लेना इलेक्शन, तो वहां पे जो इलेक्शन होंगे तो डेमोक्रेटिक नहीं होंगे। अब डेमोक्रेसी और इलेक्शन का आपस में नाता तो आप लोगों को पता ही है, ठीक है। तो उस सेंस में क्या है कि इलेक्शन सिस्टम पढ़ने की जरूरत है। क्यों पढ़ने की जरूरत है? क्योंकि वो लिखा हुआ है, ठीक है। कहां लिखा है? कॉन्स्टिट्यूशन में। तो कॉन्स्टिट्यूशन में क्यों लिखा है वो भी मैंने आपको समझाया। और election systems in India जितना सिंपल आप सोचते थे इसके पहले, उतना सिंपल है नहीं। मतलब इलेक्शन सिस्टम तो सिंपल है, लेकिन सवाल जो था ना कि इलेक्शन में कोई पढ़ने वाली चीज है, तो जी हाँ, वो एक बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सी चीज है, बड़ी कॉम्प्लिकेटेड सी चीज इस सेंस में, क्योंकि एक ही तरह का इलेक्शन सिस्टम नहीं होता है, ठीक है। आप जो देखते आ रहे हो सिर्फ वो नहीं है, मतलब हमने जितनी दुनिया देखी क्या दुनिया सिर्फ उतनी होती है? नहीं, दुनिया तो उससे भी बड़ी, उससे भी बाहर बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिसके बारे में हमने शायद सोचा ना हो। तो वैसे इलेक्शन सिस्टम भी तरह तरह के होते हैं, ठीक है। तो the question is not as simple as it appear to us, there are multi dimensions in it. कौन कौन से मल्टी डायमेंशंस हैं? तो there are ways in which people make their choices, ठीक। देखो तो सिर्फ वोट दे के चॉइस नहीं होती है, बहुत सारे अलग अलग तरीके होते हैं, ठीक है।
बहुत सारे अलग अलग तरीके किस सेंस में, तो जब वोटिंग की बात आती है तो वोटिंग कह सकते हैं जैसे कभी कभी लोग प्रेफरेंस के हिसाब से भी वोटिंग करते हैं। प्रेफरेंस के हिसाब से मतलब आप जितने कैंडिडेट्स खड़े हैं सबको वोट दोगे। अब आप बोलोगे ऐसे भी वोटिंग होती है, जी हाँ, तो आप सबको प्रेफरेंस बोल दोगे कि पहले नंबर पे इसको देंगे वोट, दूसरे पे इसको, तीसरे पे इसको, इस तरह से आप प्रेफरेंस के बेसिस पे वोट दे सकते हैं, ठीक है। फिर आप डायरेक्ट वोट दे सकते हैं, जैसा आपको पता है कि हाँ इलेक्शन में जाते हैं, दो लोग हैं तो दो में से एक को वोट दे के आ गए। तो there are ways in which people make their choices. लोग अपनी चॉइस जो बनाते हैं तो उसमें भी अलग अलग तरह तरह प्रकार के बहुत सारे क्या होते हैं, तरीके होते हैं, ठीक। अगली क्या है, different ways in which their preferences are counted. अब जब वोट दे दिया है उसमें बहुत सारे तरीके हैं, तो दिखती बात है वोट की जब काउंटिंग होगी, जब आप क्या करोगे, गिनती होगी ना, पोलिंग जो क्या कह सकते हैं कि रिजल्ट आउट होने से पहले जब गिनती होती है, वोट्स काउंट होते हैं, तो वो वोट्स काउंट करने के भी अलग अलग तरीके हो सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए क्या जरूरी है कि आप किस तरीके को फॉलो कर रहे हो वो लिखा हुआ हो, ठीक है। और ये जो सवाल आप सोच रहे थे कि इतना आसान है कि बस एक दो तीन चार के गिन, करके गिन लेंगे, तो उतना आसान नहीं है, ठीक है। तो different ways in which their preferences are counted. फिर उसके बाद में different systems have different outcomes. जी हाँ, different systems have different outcome मतलब क्या है, जैसे कि आ, हमने देखा है अगर आपको कोई डिश बनाना है तो मतलब उसके अंदर जो कंटेंट रहने वाला है, शक्कर रहेगी मान लो, दूध रहेगा, आटा रहेगा, जो भी आप पांच कंटेंट दे दिया, दोनों लोगों को अगर मैंने अलग अलग मतलब सेम कंटेंट दो अलग अलग लोगों को दिया है कि जो ग्रोसरी का आइटम मैंने ए को दिया है वही ग्रोसरी का आइटम मैं पर्सन बी को भी दे रहा हूं, लेकिन क्या होगा जब अगर वो प्रोसेस को अलग तरीके से फॉलो करेंगे, वो अलग तरह से आ, मतलब क्वांटिटी ज्यादा कम मिलाएंगे, ठीक है, किस कोई क्या कर रहा है, कोई उसको माइक्रोवेव में बना रहा है, कोई क्या कर रहा है रेफ्रिजरेटर का यूज करके कुछ बना रहा है, तो उससे क्या होगा कि रेसिपी भी अलग अलग बनेगी, आ, मतलब रेसिपी दोनों की अलग रहेगी, तो जो डिश बन के आएगी, जो प्रोडक्ट आएगा ना, तो वो प्रोडक्ट भी अलग निकल के आएगा। तो वहीं पे क्या होता है, हम क्या देख रहे हैं कि there are different system have different outcomes. तो अलग अलग सिस्टम मतलब अलग अलग आउटकम, ठीक है, जो रिजल्ट निकल के आएगा तो वो वो रिजल्ट भी अलग होगा। तो इलेक्शन में हमेशा जरूरी नहीं है कि हमेशा जिसको सबसे ज्यादा वोट मिले उसी की गवर्नमेंट बने, अलग सिस्टम होगा तो वहां पे उसका आउटकम भी अलग निकल के आएगा। आया ना समझ में? तो मैंने अब आपको डायमेंशन दे दिए हैं, आप सोचो, खूब बैठ के सोचो, ठीक है, सिर पकड़ो लो और सोचते रहो। तो यहाँ पे क्या है कि इलेक्शन जो है जितना आसान जितना सिंपल हम सोचते थे कि यहाँ बस वोट देने जाना है, वोट देना है, जिसको सबसे ज्यादा वोट मिलेंगे उसकी पार्टी में अपन डांस करेंगे चल के, ऐसा नहीं है, इतना आसान नहीं है। यहाँ पे अलग अलग बहुत सारे डायमेंशन है जो मैंने आपको कोशिश की कि आप अलग अलग पर्सपेक्टिव से देखने की कोशिश करो, ठीक। और उसी बेसिस पे जो हमारी बुक में हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है, जो दो main system of election, election system, जो मेन दो इलेक्शन सिस्टम पढ़ने वाले हैं, दोनों का कहीं ना कहीं क्रक्स या फिर दोनों का एक एसेंस हमारी कंट्री में देखने को मिलता है। और तो वो कौन कौन से हैं, first past the post system और प्रोपोर्शनल Representation. ये दो सिस्टम जो है, तो इन दो सिस्टम को हम क्या करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं।
आ गए ना समझ में यहाँ तक चीजें? तो आई होप ये टॉपिक क्लियर हुआ है आपको। आ, एक पर्सपेक्टिव दे दिया मैंने आपको कि election system in India is not easy as you saw it, ठीक है। इतना आसान नहीं कि जितना देख लिया कि बस ऐसे वोट देना, काउंट करना है और जीत जाएंगे। उसमें बहुत सारे इश्यूज रह सकते हैं, इलेक्शन का आउटकम तक चेंज हो सकता है। वही सारा सब कुछ हमने इस वीडियो lecture में पढ़ा है। नेक्स्ट वीडियो lecture में हम इन्हीं इलेक्शन सिस्टम में से जो एक इलेक्शन सिस्टम है first past the post system, इसे पढ़ने वाले हैं। किसी प्रकार के डाउट हैं तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.